नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news, आपके साथ मैं हूं नम्रता चौधरी। टीएमसी यानी तृणमूल कांग्रेस ने बंगाल की आसनसोल सीट से मैदान में उतारा है Shatrughan sinha को। अब जाहिर सी बात है, मैदान में उतरे हैं तो फिर अपने विरोधियों के खिलाफ हल्ला बोल तो करेंगे ही, लेकिन ऐसे ऐसे बयान उनके सामने आ रही हैं जो ना तो वास्तविकता से ताल्लुक रखते हैं और ना ही सुनने में अच्छे लगते हैं। मसलन आप ग्राउंड पर जाकर सर्वे कीजिए, जैसे कि हमने किया है, बहुत सारे चैनल्स ने किया है। एक लहर नरेंद्र मोदी की, एक लहर बीजेपी की दिखाई दे रही है, लेकिन इन सबसे इतर अगर बयानबाजी हो कि Mamata बनर्जी को प्रधानमंत्री बनना चाहिए, थोड़ा सा अजीब लगता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि आप गूगल पर सर्च कीजिए, आप NMF news पर सर्च कीजिए, तमाम खबरें आपको बंगाल से जुड़ी हुई पंकज प्रसून ने भी दिखाई हैं। और इसके अलावा ये खबरें ऐसी हैं जो सिर्फ खबरें नहीं हैं, ये वास्तविकता है बंगाल की। और Mamata बनर्जी हमेशा इन पर चुप्पी साधते हुए या फिर एक पक्ष का साथ देती हुई नजर आई हैं। उस महिला को प्रधानमंत्री बना रहे हैं, जाहिर सी बात है उनकी पार्टी से हैं तो बात तो कहेंगे ही कि प्रधानमंत्री बनने चाहिए, लेकिन उनका एक ताजा बयान आया है जिसको लेकर वो सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रही हैं। इसी पर एनालिसिस करेंगे कि ये बयान कितना मायने रखता है, रखता भी है या नहीं रखता, क्योंकि हमेशा दूसरों को खामोश कहने वाले Shatrughan sinha को थोड़ा सा खामोश होने की कहीं कहीं पर जरूरत पड़ जाती है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूं, उनका एक बयान सामने आया 2003-4 का वो जिक्र कर रहे हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि एक हवा चली थी अटल बिहारी वाजपेयी की और सारी चीजें थी, पूरा एकदम बड़प्पन में वो बयान दे रहे हैं और फिर कहते हैं लेकिन प्रधानमंत्री बन गए थे मनमोहन सिंह। पंकज जी, हवा बदलने की और पलटने की बात कर रहे हैं और इसी के साथ ये भी कह रहे हैं 400 सीटें क्या बाजार से खरीदेगी बीजेपी?
देखिए, Shatrughan sinha पहले फिल्म स्टार थे, फिर भारतीय जनता पार्टी में आए, बीजेपी ने ही दो तीन बार सांसद बनाया पटना साहिब से।
हम्म।
उसके बाद एक मौका ऐसा है कि बीजेपी ने एक नियम बना दिया कि जो 75 से ऊपर है ये उसको हम लोग रिटायर करने वाले हैं। तो कुछ लोगों को पहले ही अंदाजा हो गया था, उसमें यशवंत सिन्हा है, Shatrughan sinha है, दोनों सिन्हा सिन्हा बहुत अच्छे दोस्त थे।
दोस्त है।
अब इन दोनों ने उटपटांग बोलना शुरू कर दिया, तो पार्टी ने कुछ किया नहीं इनको, सिर्फ इनकी जगह पे दूसरे को टिकट दे दिया। जैसे हजारीबाग से यशवंत सिन्हा की जगह उन्हीं के बेटे को दे दिया टिकट, जयंत सिन्हा को उस वक्त, और पटना साहिब से Shatrughan sinha की जगह पे रविशंकर प्रसाद को दे दिया।
हम्म।
अब ये दोनों बौखलाए हुए हैं। अब इन्होंने बहुत जगह हाथ पैर मारा, बीच में कांग्रेस से बात की, सब की जात, तो फिर अंत में पता चला कि उसी वक्त प्रशांत किशोर थे बंगाल में, और प्रशांत किशोर ने Mamata बनर्जी को कहा था कि आप बंगाल तो जीत ही रही हैं, आप देश भर में फैलो और आप प्रधानमंत्री बनने की योग्यता है आप में। तो उसके लिए Mamata बनर्जी को जरूरत थी कुछ ऐसे लोगों की कि जिनका चेहरा भी जाना पहचाना हो और जो हिंदी कम अच्छा बोलते हो, क्योंकि टीएमसी में बंगाली लोग थे, सिर्फ बंगाली भाषी थे। तो दिल्ली में कौन पक्ष रखता, तो दो बेचारे ये टहल रहे थे और उनको जरूरत थी तो ले लिया। अब उस वक्त Shatrughan sinha और यशवंत सिन्हा में दोनों में से Shatrughan sinha ने एक समझदारी का काम किया।
यशवंत सिन्हा का ईगो ज्यादा बड़ा था, तो उनको कह दिया Mamata बनर्जी कि सीधे राष्ट्रपति का चुनाव लड़ जाओ तुम, छोटा मोटा तुम चुनाव क्या लड़ोगे, इतना बड़ा आदमी। और Shatrughan sinha को बोला कि तुम क्या करोगे, तो बोले कि नहीं हम उतना बड़ा नहीं है, हमको थोड़ा छोटा ही दे दीजिए।
हम्म।
तो बोले ठीक है सांसदी का लड़ जाओगे? बोले कि हाँ सांसदी तक ठीक है। तो यशवंत सिन्हा का क्या हुआ राष्ट्रपति चुनाव में जान ही रहे हैं। अब ये भाई साहब टीएमसी की बदौलत, क्योंकि इनको दो आदमी मतलब फिल्म स्टार के रूप में जानता था, लेकिन बंगाल में इनकी अपनी कोई कर्मभूमि वगैरह नहीं थी, कुछ काम वाम नहीं किया था, लेकिन टीएमसी का टिकट था तो जीत गए। अब टीएमसी के टिकट के लिए एक शर्त जरूरी है कि आप Mamata बनर्जी की रेगुलर इंटरवल पे तारीफ करते रहो, हर दो दिन, चार दिन, पांच दिन, सात दिन के बाद कि दीदी महान हैं, दीदी बहुत बड़ा संगीतज्ञ हैं, दीदी गिटार बजाती हैं, दीदी डांस करती हैं, दीदी साड़ी पहनती हैं, दीदी चप्पल पहनती, बीच बीच में बोलना पड़ता है।
हम्म।
और उसी रेफरेंस में इन्होंने कहा था कि दीदी को प्रधानमंत्री बना देना चाहिए। खैर ये जो फील गुड वाली बात कर रहे हैं, ये खुद से फील गुड महसूस कर रहे हैं। देखिए अटल जी हारे थे इस वजह से क्योंकि कांग्रेस ने उस वक्त गठबंधन बड़ा सोच समझ के बहुत अच्छे से किया था, वेल नीट गठबंधन जिसको बोलते हैं, और सारी रीजनल पार्टियों को जोड़ लिया था। और अटल जी की पार्टी से बहुत सारी रीजनल पार्टियां छिटक के उधर चली गई थी, उसमें Mamata, जयललिता, मायावती वगैरह सब थी। इस बार क्या हुआ है, अंतर कहां है कि एनडीए ने बहुत अच्छा गठबंधन किया है, जो भी छोटी बड़ी जो भी पार्टियां हैं और सबको बहुत अच्छे से सेटल कर लिया है। इनके गठबंधन का आज तक ठिकाना नहीं, क्योंकि दूसरा चरण का मतदान 26 को है, अब तक बहुत जगह इनके इनके कैंडिडेट ही घोषित नहीं हुए हैं, अभी तो प्रोसेस ही चल रहा है।
हम्म।
और जो पुराने गठबंधन के साथी थे जैसे कांग्रेस और आरजेडी, तो एकता रैली दिखाई थी महागठबंधन में, आपस में एक दूसरे को इतना मार के मुंह नाक तोड़ दिया कल।
हम्म। हम्म।
हाँ, कांग्रेस वालों ने आरजेडी को और आरजेडी वालों ने मारा, वो जो कैंडिडेट थे केंद्र त्रिपाठी साहब झारखंड के चतरा से, उनके भाई का सर फट गया।
हम्म। वो तस्वीरें वो तस्वीरें बड़ी विचलित करने वाली थी, ये पूरा उनका सब खून खून था।
तो वो तो दिख रहा है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए ना, सबसे पुराने गठबंधन के साथी हैं ये आरजेडी और कांग्रेस, तो जो पुराने हैं एक दूसरे का सर तोड़ रहे हैं, नए आ नहीं रहे हैं, युवराज है उनको पता नहीं कि कहां है अभी।
हम्म।
बहुत सारे स्टेट में तो इंतजार हो रहा है कि भाई रैली कर, कीजिएगा कि नहीं कीजिएगा। कल एकता रैली थी और राहुल गांधी नहीं आए, सतना तक आया, उसके बाद बोले मेरी तबीयत खराब है नहीं जाऊंगा।
तबीयत ठीक नहीं।
सारे के साथ थोड़ी ना, हाँ सबके साथ थोड़ी ना शेयर करेंगे, उसमें फिर मैं गौण हो जाता हूं, फिर मेरा news ही नहीं बनता। सब कोई news बना लेता है कल्पना और सुनीता का, तो हम क्या वो दोनों के बीच में फोटो खिंचाने के लिए गए हैं, तो वो नहीं आए। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब को भेज दिया कि आप एकदम ठीक आदमी हैं, कर्नाटका के आदमी हैं, आपको झारखंड में जरूर जाना चाहिए, दस हजार वोट बढ़ जाएंगे हमारे, आप जाएंगे तो। गांधी परिवार जाएगा तो उतना शायद असर नहीं होगा। कर्नाटका का कोई नेता अगर झारखंड में रैली में कांग्रेस की ओर से शामिल होगा तो जरूर वोट बढ़ेंगे। और वोट बढ़े ना बढ़े, मार, मारामारी हो गई, खूब चर्चा है रांची में इसकी।
हम्म।
अब ये गठबंधन का हाल मैं बताता हूं। अब बताते हैं, आते हैं शत्रुघ्न सिन्हा पे।
हम्म।
शत्रुघ्न सिन्हा भाई साहब ने कहा, बोला कि 2004 में बात थी कि फील गुड था और इस बार भी वैसा ही माहौल लग रहा है। इनसे पूछिए कि बंगाल में सब ठीक है ना? पहला दौर में पता कीजिएगा एक बार, कूच बिहार में बहुत जोर लगाया वहां पे, हिंसा हिंसा सब कर दी। खबरें तो बहुत सकारात्मक नहीं है, जो हमारे पास स्पेसिफिक रिपोर्ट है, टीएमसी कूच बिहार में हार रही है।
हम्म।
और टीएमसी के कैंडिडेट, मैं जानकारी दे रहा हूं दर्शकों को, महुआ मोइत्रा ने कहा कि इन टीएमसी के लोगों के साथ मैं चुनाव नहीं लूंगी, अपनी टीम बना ली उन्होंने कि मेरा साइबर सेल मेरा ही लोग देखेंगे, मेरे साथ प्रचार मेरे लोग करने जाएंगे, क्योंकि इन लोगों का पता नहीं, गुंडाई अलग करता है, छेड़खानी मेरे साथ करेगा और वोट दिलवा देगा बीजेपी की तरफ। तो वो अपना टीम बना के चल रही है, पता कीजिए कृष्णा नगर में उनको इन्हीं की नेता जो वो फिल्म हीरोइन थी नुसरत जहां की मिमी चक्रवर्ती, उन्होंने एक चिट्ठी लिखी Mamata बनर्जी को कि मैं राजनीति छोड़ना चाहती हूं।
मिमी।
Mamata बनर्जी ने पूछा क्यों, तो बोला कि टीएमसी वाले मुझे छेड़ते हैं। हद है।
हम्म।
हाँ, ये चिट्ठी लिखी है मिमी चक्रवर्ती ने कि मैं जाती हूं तो मेरे ही कार्यकर्ता मुझे ही छेड़ देते हैं। तो ये हाल है टीएमसी का। अब बताइए, ऐसे दौर में गुजरे जमाने के कलाकार शत्रुघ्न सिन्हा कह रहे हैं कि वही 2004 वाला जमाना फिर से आएगा, फिर वही अटल जी की की जिंदगी आएगी।
हम्म।
बोलिए कि भाई साहब 2024 आ गया, 20 साल हो गए उस चीज को। अब बाल बच्चे को मौका दीजिए, कब तक ऐसे घिसटते रहिएगा आपने।
वो एक है ना, दिल रखने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है, ये अभी उस दौर में जी रहे हैं शायद।
अब नहीं, ये पूछिए ना, ये पूछिए ना कि टीएमसी खुद इन्हीं के राज में इनकी पार्टी की हालत अच्छी है। बशीरहाट जीत जाएगी जहां संदेश खाली है, ट्राइबल इलाकों में जीत रही है। मैं बता रहा हूं, आज इस बात को रिकॉर्ड करके रख लीजिए, वैसे तो हमारे पास रहता है। आज की तारीख में पंकज प्रसून कह रहा है कि बंगाल में बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनने जा रही है, सबसे ज्यादा सीटें बीजेपी को आएगी। 30-35 रखा है लक्ष्य, 30-35 नहीं, मैं थोड़ा नॉमिनल हूं, लेकिन 20-25 आ रही है। 18 से कम से कम 4-5 बढ़ रहा है, तो बढ़ रहा, 18 से बढ़ रहा है, और जब ये बढ़ेंगे तो आप समझ ही रहे हैं।
बीस पच्चीस आ जाएंगी। हम्म।
और उसका मैं कारण बताता हूं। एक तो लगातार ये गुंडा राज, संदेश खाली, कटमनी वगैरह ये सब चलता रहा। दूसरी बात कि बहुत सारे मुस्लिम कैंडिडेट मजबूत खड़े किए हैं कांग्रेस ने और वामपंथी गठबंधन ने, और वो वोट शिफ्ट हो रहा है टीएमसी से वापस सीपीएम की ओर। और इसीलिए Mamata बनर्जी हमेशा कट्टर, ज्यादा से ज्यादा कट्टर स्टैंड ले रही हैं। जो बीजेपी को वोट देता है मुसलमान वो काफिर है, अल्लाह माफ नहीं करेगा, मुसलमानों एक हो जाओ, वो दंगा करेंगे तो तुम ठंडा ठंडा कुल कुराना, ये सब बीजेपी के लिए नहीं है। ये इसलिए है ये सारे बयान कि सीपीएम की तरफ जा रहा है मुस्लिम वोट।
हम्म।
डर, इनका जो पारंपरिक वोट है उसमें बंटवारा, हिंदू आ रहे हैं बीजेपी की ओर, मुस्लिम जा रहे हैं सीपीएम कांग्रेस गठबंधन की ओर। इसलिए मैं कह रहा हूं कि बीजेपी की सीटें बढ़ रही हैं, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी होगा। मैं ऐसे हवा में कुछ नहीं बोलता। और पहले दौर के जो तीन सीटों पे मतदान हुआ है ना, आप देख लीजिएगा रिजल्ट। टीएमसी वाले भी खुद कह रहे हैं यहां तो गए हो, कूच बिहार में गए हो।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो Shatrughan sinha का बयान आपने सुना और इसका पूरा एनालिसिस आपने सुना। बताइए उनके बयान को लेकर और इस चर्चा को लेकर आप क्या राय रखते हैं। नमस्कार।